Hey guys welcome to my channel. आज मैं लेकर के आया हूँ एकदम डिफरेंट हेयर कट, बहुत ही शानदार है, जो BOBhaircut करा है मैंने with under hair under cut. So guys बने रहिए वीडियो में और इसको पूरा प्रोसेस दिखाते हैं आपको कि कैसे हमने ये हेयर कट करा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बहुत ही शानदार बॉब है। सो, ये हैं मैम के हेयर और हमने क्या करा, ऊपर के बालों को हमने सेव कर दिया। साइड है साइड है, जो नीचे के बाल हैं उसको छोड़ा है, जो पूरा एक तरह से आप आई टू आई लगा लीजिए, वो पूरा का पूरा राउंड में लेकर के हमने छोड़ा है। सो मैम को चाहिए था अंडर कट और उसके साथ में बॉब, तो हमने Bob with with under cut करा है। सो गाइज हमने क्या करा है, इसमें क्लिप लगा करके और जो मशीन है उसमें हमने यूज़ करा है नंबर वन, जो इसका सबसे छोटा नंबर आता है वो नंबर एक हम यूज़ कर रहे हैं। सो पूरे बालों को हम क्लीपर के साथ ही हटाएँगे क्योंकि सीज़र से बहुत अच्छे से नहीं आता है ये हेयर कट। तो क्लीपर से क्या है कि एक अच्छी फिनिशिंग आ जाती है हेयर में। सो इसमें हमने क्लीपर यूज़ करा है with number one. So guys इसको हम पूरे बालों में जो हमने सेपरेट करे हैं और जो उसके अलावा जो बचे हैं उसको पूरे को हटाएँगे, जो सेपरेट कर रहे हैं उसमें बॉब करेंगे हम। कंटिन्यूसली अभी विद क्लिपर हम इसको हटाते चले जाएँगे। सारे बालों को क्लिपर के साथ में जो हमने छोड़े हैं उसको हमें हटाना है और उसके बाद में फिर इसको अच्छी सी शेप देनी है जो हमें नीट हेयर कट दिखे। अगर कभी आपके क्लाइंट अपने बालों को बांधना भी चाहें तो जो अंडर कट आपने करा हुआ है वो अच्छा लगना चाहिए। ऐसा ना लगे कि बिल्कुल आ, मतलब आपने जो अंडर कट कराया है वो गंजा ही बना दिया और अच्छा नहीं लग रहा, तो वो हमेशा उसमें भी एक कट होना चाहिए, एक फिनिशिंग होनी चाहिए जो हम इसमें दिखाएँगे आपको। सो ये दूसरी साइड पर आकर के सेम वही कंटिन्यूसली, बहुत इजी है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। बस इसमें सबसे पहले ये है कि आपको समझ आना चाहिए कि बालों को सेव कैसे करना है और इवन होना चाहिए दोनों साइड के बाल, कम ज़्यादा नहीं लेने हैं, बराबर बाल होने चाहिए। कम ज़्यादा लोगे तो हेयर कट आपका हो जाएगा पूरी तरह से ख़राब। सो ये चीज़ ध्यान रखनी है, जो आप क्लिप करो अच्छे से क्लिपिंग करनी है, अच्छे से वो बालों को सेपरेट करना है ताकि थोड़ा सा भी उन्नीस बीस अगर हो गया तो पूरा हेयर कट ख़राब हो जाएगा और फिर क्लाइंट के बाल ख़राब हो जाएंगे, because lady हैं तो उनके लिए मुश्किल होता है। तो ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि पहले आप अच्छे से बालों को सेव कर लें जो आपको बाल छोड़ने हैं, और जो कट करने वाले बाल हैं उनको नीचे छोड़ दीजिए ताकि आराम से फिर उसमें आप कट कर सकें। और इसमें मशीन ही अंडर कट में हम लोग तो ज़्यादातर मशीन यूज़ करते हैं because scissor comb से उतना क्लीनिंग नहीं आ पाती है। तो ये हमारा क्लिपर का काम हो गया ख़त्म। अब हमने छोटा वाला ट्रिमर यहाँ पर यूज़ करा जो क्लीनिंग के लिए है, साइड है एंड उसको शेप देने के लिए एक प्रॉपर इससे अच्छी सी शेप आ जाती है बालों में।
तो इसी से हम पूरे को इसको क्लीन करेंगे अच्छे से। और जो भी हमें शेप चाहिए पीछे अगर यू चाहिए, वी चाहिए या नॉर्मल स्ट्रेट में चाहिए तो वो जो क्लाइंट से पहले पूछ लेते हैं कि भाई उनको क्या करना है, क्या चाहिए उन्हें, और वही शेप आप फिर दे सकते हो उसमें। थोड़ा लेडी के टाइम पर आपको ख्याल रखना है कि उनको थोड़ा सा लुक वैसे ही आना चाहिए, एक लड़की वाला, ना कि एकदम लड़का बनाना तो नहीं है बिल्कुल भी उनको। सो जैसे कि आपने वीडियो की स्टार्टिंग में आपने देखा ही है कितना प्यारा हेयर कट आया है मैम का। सो हम इसमें वही दिखाएंगे आपको पूरी तरह से। और ये पूरा प्रोसेस है जो मैं दिखा रहा हूँ, इसमें कंप्लीट हेयर कट दिखाऊंगा आपको। बस आप बने रहिए वीडियो को और साथ साथ सब्सक्राइब कर देना ज़रूर, भूलना मत, सब्सक्राइब करना ना भूलना, और लाइक भी करो वीडियो को ताकि और वीडियो मैं आपके लिए बना सकूँ। सो गाइज़, ये हमने छोटा वाला ट्रिमर मिल जाता है और ये बहुत ईजिली अवेलेबल है मार्केट में, आप ले सकते हैं। बहुत सारी कंपनीज के आते हैं, मेरे पास थोड़ा डिफरेंट कंपनी का है तो आप लोग बाय कर सकते हैं मार्केट से, सस्ते ही मिलते हैं ये। और बड़ा वाला क्लिपर भी बहुत ज़्यादा महंगा नहीं मिलता है, तो ये आप लोगों के पास होना चाहिए ताकि कभी भी ऐसी ज़रूरत पड़े किसी फीमेल क्लाइंट के लिए तो आपको वो होना चाहिए आपके पास में। सीज़र से आप इतना शॉर्ट हेयर कट नहीं दे सकते हो, तो ये हमेशा मशीनों के साथ ही आता है। और रेज़र अवॉइड करते हैं हम लोग ताकि रेज़र ना लगे, because उससे बाल कहीं ना कहीं क्लाइंट को भी होता है और हमें भी रहता है कि भाई रेज़र लगाने से बाल हार्ड हो जाते हैं। तो हमेशा किसी भी फीमेल क्लाइंट को आपको मशीन यूज़ करनी है और छोटी बड़ी मशीन दोनों यूज़ करो, ज़ीरो वाला भी रखो साथ में और जिसमें ऑप्शन वाला रहता है कि छोटा बड़ा जो भी आप कर सको। सो फ्रेंड, हमारा Undercut तो हो गया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे BOBhaircut. और हमने बाल गीले कर लिए हैं पहले, और पहला सेक्शन लिया जो पीछे की तरफ ला करके मैं कट कर रहा हूँ इसको नेप नेप एरिया पर ला के। और पहले भी आप लोग मेरे बॉब देख चुके हैं, तो इसका सेम प्रोसेस रहेगा बॉब का कि हम इसको थोड़ा सा डायगोनल में कट करेंगे पूरे हेयर कट को, और पीछे ला के ही कट करेंगे और उसके बाद में रिज़ल्ट आपके सामने आएगा इसका, जो आप देख चुके हैं रिज़ल्ट। सो ये पूरा का पूरा पीछे की तरफ ही होगा हेयर कट। हमने ये पहला सेक्शन कट करा और उसके साथ में फिर इसे मिलाते चले जाएंगे, क्योंकि क्लाइंट के ऑलरेडी शॉर्ट थे हेयर, आप लोग देख चुके हैं, तो इसमें खाली फिनिशिंग देनी है मुझे, बहुत ज़्यादा मेहनत या बहुत ज़्यादा बाल नहीं काटने हैं, बस इसको एक बॉब लुक देना है, क्योंकि उनका बहुत सिंपल हेयर कट हुआ हुआ था। तो हमने इसमें क्या करा, एक फिनिशिंग दी है, एक हेयर कट का एक शेप दे दिया, एक एक बॉब उसमें क्रिएट करा हमने। सो आप लोग कुछ भी अपनी क्रिएटिविटी कर सकते हैं हेयर में, ज़रूरी नहीं है कि आपको लंबे बाल ही चाहिए उसके लिए।
सो गाइस ध्यान रखिए कि बस आपको पता हो, क्लियर होना चाहिए कि आपको करना क्या है क्लाइंट के सर पे और उसका लेंथ क्या रखना है। अब जैसे कि देखिए इनका मैंने अंडर कट करा है तो बहुत शॉर्ट करेंगे तो वो अंदर से पूरे बाल नज़र आएँगे। सो हमने वो नहीं करा, उसको कवर भी करना है। और इसमें क्या है कि क्लाइंट को कभी कभार ऐसा है कि कई बार ऐसा होता है क्लाइंट के वन साइड को बाल बनाना चाहते हैं और वन साइड बिल्कुल शॉर्ट चाहते हैं, तो उस तरह का लुक इसमें बहुत ईजिली आ जाता है और बहुत अच्छा लगता है वो स्टाइल भी। कई बार पूरे के पूरे पोनी टेल करते हैं ऊपर, तो उसमें भी ये लुक अच्छा लगता है। सो गाइस ध्यान रखिए कि हेयर कट आपको जो अंडर कट कर रहे हो उसकी भी फिनिशिंग अच्छी ही देनी है आपको। ऐसा नहीं करना है कि भाई ये तो छुप जाएगा तो इसे कैसे भी काट दो। तो क्योंकि वो अंडर कट का मतलब ये होता है कि वो भी एक स्टाइल है क्लाइंट के लिए। डबल स्टाइल, एक ही हेयर कट में दो स्टाइल हो जाते हैं कि भाई आपको अगर लॉन्ग लुक दिखाना है तो आप अपने ऊपर के बाल खोल दो, और अगर नहीं दिखाना है तो जो आपने अंडर कट लिया है वो आप शो कर सकते हैं अपने उसको बालों को टाइप करके ऊपर की तरफ में। सो गाइस देखिए मैं थोड़ा डायगोनल में ही कट कर रहा हूँ, शोल्डर पर ला करके मैंने दोनों साइड के बाल कट करे हैं और ऑलमोस्ट मेरा हेयर कट हो गया है ये। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि बहुत इजी हेयर कट है हमारा ये, बहुत ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बस फिनिशिंग देनी है अच्छे से, बालों को बहुत फिनिश करना है, बचे ना बाल। आपको क्रॉस चेक करिए एक बार कट करने के बाद में बढ़िया से, ताकि आपका हेयर कट अच्छा आए, फिनिशिंग अच्छी आए उसमें। जब आप ब्लो ड्राई करो, जो फाइनल लुक हो तो वो अच्छा दिखना चाहिए बहुत। सो गाइस देखिए हेयर कट लगभग हो गया है फिनिश, और अब इसके बाद हमारा जो आ जाएगा तो पार्ट आएगा ब्लो ड्राई का। और हमने इसमें लास्ट में थोड़ा सा आइनिंग भी यूज़ करा था जो मैं दिखाऊंगा आपको। ये हमने अब स्टार्ट कर दिया है blow dry with flat brush. तो बालों को सुखा दें, सुखाने के बाद में थोड़ा ब्लो ड्राई करा राउंड ब्रश से, और उसके बाद में फिनिशिंग हमने आइनिंग से दी थी इसमें, ताकि एक लुक अच्छा सा नज़र आना चाहिए क्लाइंट को दिखे। Because first and last हो जाता है इंप्रेशन, तो आपका लुक अच्छा ही दिखना चाहिए ताकि क्लाइंट को वो चीज़ समझ में आए जो आपने करा है उनके बालों पर। कई स्टाइलिस्ट ये करते हैं कि भाई वो हेयर कट तो कर दिया, उसके बाद ब्लो ड्राई छोड़ देते हैं, मैम ब्लो ड्राई नहीं कराना, बाल ख़राब हो जाएंगे, क्लाइंट मना करती है, तो फिर आपका हेयर कट करने का कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। हेयर कट करने के बाद में बालों को प्रॉपर सेटिंग ज़रूर चाहिए होती है, because उनको दिखना चाहिए कि आपकी जो मेहनत है वो मेहनत आप दिखाओ उनको, क्लाइंट को अपने, और उनको बोलो कि मैम बाल सेट कराओ आप, ताकि कभी अगर उनको चाहिए हो तो उनको पता हो कि क्या लुक देना है हमने।
सो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है कि प्रॉपर बाल सेट करके देने हैं आफ्टर हेयर कट। अगर ब्लो ड्राई नहीं करेंगे तो आपको हेयर कट समझ में ही नहीं आएगा कि क्या करा और क्लाइंट को भी नहीं पता लगेगा। कई बार क्लाइंट कहीं दूसरी जगह है और उसको बाल सेट कराना है, उसे पता ही नहीं कि क्या हेयर कट है, तो वो भी कंफ्यूज रहते हैं। सो आपको बहुत ध्यान रखना है कि आपको वो चीज़ समझानी है क्लाइंट को अपने, और उसके बाद में आपको जो आपने लुक दिया है वो अच्छे से क्रिएट करो, वो दिखाओ उनको उसका स्टाइल करके, ताकि आपके क्लाइंट को अच्छा लगे। सो गाइस हेयर कट कैसा लगा उसको बताना मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपको कैसा लगा हेयर कट। मुझे क्योंकि किसी ने पूछा था अंडर हेयर कट चाहिए उनको, बॉब विथ Undercut, तो इसी के लिए मैं ये वीडियो लाया हूँ आप लोगों के लिए। सो गाइज़ उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी ये, क्योंकि मेरी मेहनत बहुत है इसमें, मैंने मेहनत करी है वीडियो में और कोशिश करिए कि आपको अच्छे से इसे बता भी पाऊँ। सो गाइस जैसे कि हमने, मैंने बताया था कि मैंने ब्लो ड्राई करने के बाद में और इसमें आइनिंग यूज़ करी थी फिनिशिंग के लिए। सो आप लोग देख सकते हो कि जो मैं आइनिंग यूज़ कर रहा हूँ अभी, ये जस्ट फिनिशिंग के लिए है ताकि एक अच्छा सा लुक दिखे क्लाइंट को हमारी और वो बाद में भी इसको करा सके। सो इससे क्या होगा कि उनको पता लगता है कि भाई हमारी, हमने जो मेहनत करी है उसका रिज़ल्ट, फाइनल रिज़ल्ट क्या आया है। और गाइस ये ध्यान रखिए, अगर आप लोग करेंगे तो आपको भी वो अच्छा ही लगेगा। जब आप, आप अच्छा काम करते हैं तो खुद को भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये ध्यान रखिए कि आपको फिनिशिंग बहुत अच्छे से देनी है और पता होना चाहिए हमें, हम जब काम करते हैं कि हमें इसमें स्टाइल करना क्या है। सो गाइस मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ। और भी मैं पहले वीडियो ला चुका हूँ इससे रिलेटेड, BOBhaircut के शॉर्ट बॉब भी लाया हूँ मैं आप लोगों के लिए, लॉन्ग बॉब भी लाया हूँ और अभी फाइनली ये Undercut विद बॉब लेकर के आया हूँ जो आप लोगों ने मुझसे डिमांड करा था। सो गाइस मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में और कोई अच्छी सी वीडियो लाऊंगा। जब तक आप लोग प्लीज़ इसको देखिए और मुझे बताइए, मैं आप लोगों की कमेंट का वेट करूँगा गाइस। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। जो लोग नए हैं चैनल पर वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो मिल सके, अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सके आपको हेयर से रिलेटेड और सैलून के काम की अच्छी नॉलेज हो सके जो आपको फ्लोर पर करना है। गाइस मैं हमेशा आपको वही बताता हूँ जो सैलून्स के अंदर होता है, मैं एकेडमी वाला नहीं सिखा रहा हूँ आपको, ये ध्यान रखना। मैं आपको बता रहा हूँ जो सैलून में जो वर्क करते हैं वही आप लोगों को मैं बताता हूँ कि सैलून में कैसे काम होता है। तो गाइस ये हमारा हेयर कट हो गया फिनिश और जो हमने पूरा ज़ीरो एंगल पे कट करा है ये, और थोड़ा सा डायगोनल में कट करा था। सो फाइनल हेयर कट आपके सामने है, जो बहुत ही प्यारा सा लुक आया है क्लाइंट का, बहुत खुश थी हमारी क्लाइंट, जो उनको चाहिए था वो दे दिया। देखिए ये पीछे का जो अंडर कट हमने करा है, कितना शानदार लुक आया है, ये देखिए। और उनका जो कलर था वो भी बहुत विजिबल हो गया है इसमें, बहुत ही सुंदर लग रहा है वो कलर। सो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, अच्छे से रहिए और प्लीज़ हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you so much for watching guys. मिलता हूँ आपसे मैं अब नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए वेट करूँगा आपका, आप क्या डिमांड करते हैं। तो thank you so much for watching, bye bye guys, see you.